Hello friends, welcome to our new video of Indian Oil Corporation. Friends, Indian Oil Corporation ये पर्टिकुलर शेयर काफ़ी अच्छे डिविडेंड प्रोवाइड कर रहा है फ्रेंड्स। पॉसिबिलिटी बन सकती है इस साल ये शेयर ऑलमोस्ट 11 टू 12 रुपीज़ से भी ज़्यादा के रिटर्न डिविडेंड के तौर पे दे सकता है। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ आपको विद प्रूफ बताता हूँ। और कुछ ऐसे अपडेट्स आए हैं फ्रेंड्स मार्केट में, बहुत बड़े और बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, जिसके चलते शायद ये शेयर 2018 के जो डिविडेंड थे, जो इनके सबसे ज़्यादा थे रिसेंट टाइम्स में, ऑलमोस्ट 25 रुपीज़ 22 रुपीज़ तक के डिविडेंड पर शेयर ये कंपनी दे सकती है। फ्रेंड्स, सबसे पहले बताना चाहूँगा आपको हमारे चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन क्यों दबाना चाहिए और क्यों आपको मिस नहीं करने चाहिए इस तरीके के शेयर, because इस पर्टिकुलर स्टॉक को हम तब से कवर कर रहे हैं फ्रेंड्स जब ये सिर्फ सिक्सटी रुपीज़ पे था। अब अगर ये स्टॉक सिक्सटी रुपीज़ पे था, चलो आपने सिक्सटी रुपीज़ पे इसको हमारा वीडियो देख के आपका खुद का एनालिसिस करना स्टार्ट किया होता और मे बी आपने सेवेंटी रुपीज़ में भी इसकी पोजीशन ली होती, तो आपके साथ आज की डेट में क्या बेनिफिट आता वो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले देखिए, जुलाई 12 2024 तक जिनके पास भी ये आईओसी के शेयर थे उनको सेवन रुपीज़ पर शेयर डिविडेंड मिलता था। साल में दो बार ये कंपनी डिविडेंड देती है, जो रिसेंट टाइम का ट्रेंड है इनका। तो सेवन रुपीज़ आपको सिर्फ एक क्वार्टर का रिजल्ट जो है मिला है, यानी एक क्वार्टर का जो डिविडेंड है वो आपको सेवन रुपीज़ को मिला है। अगर सेवेंटी रुपीज़ पे आपकी इसकी बाइंग होती तो आप देख सकते हो टेन परसेंट का रिटर्न तो इसने आपको सिर्फ डिविडेंड पे दिया, वो भी half of the yearly dividend. अब अगर आप देखोगे तो लास्ट ईयर 2023 की बात करोगे तो एक बार फाइव रुपीज़ का डिविडेंड दिया था, एक बार थ्री रुपीज़ का, वो भी एट परसेंट होता है। अगर आपकी सेवेंटी रुपीज़ की बाइंग है तो भी अगर आप देखोगे फ्रेंड्स तो मोर देन टेन परसेंट का रिटर्न आपको यहाँ पे मिलता है। अब यहाँ पे जैसे मैं बोल रहा था, इसने सबसे बढ़िया जो डिविडेंड दिया था वो दिया था ईयर 2018 में, जो फिर से भी दे सकता है। क्यों दे सकता है उसके लिए जो इंपॉर्टेंट अपडेट है वो ज़रूर देखिएगा। अब यहाँ पे आप देखिए फरवरी 8 2018 को 19 रुपीज़ का डिविडेंड इसने दिया पर शेयर। अब यहाँ पे देखिए फिर 2018 अगस्त 20 में इसने 2 रुपीज़ का यानी 21 रुपीज़ का, और फिर दिसंबर 21 2018 में इसने 6.75 रुपीज़ का डिविडेंड दिया। तो यहाँ पे आप देखिए फ्रेंड्स ऑलमोस्ट 27.75 रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड इस पर्टिकुलर कंपनी ने दिया। अगर इतना डिविडेंड आपके 60 रुपीज़ वाले बाइंग पे ये पर्टिकुलर कंपनी देती है तो आप सोच सकते हो आपको अगर 60 रुपीज़ का आपका बाइंग है तो आपको 4 से 5 सालों में तो डिविडेंड के रूप में ही ये सारा इन्वेस्टमेंट रिटर्न कर देगा। अब मैं क्यों इतना जो है इस पर्टिकुलर स्टॉक को लेके बुलिश हूँ और क्यों इसने इतना ज़बरदस्त रैली दिखाया है, सिक्सटी रुपीज़ से one hundred and ninety six point eighty rupees के ऊपर जो है इसका रैली है। फ्रेंड्स, इस पर्टिकुलर स्टॉक को अभी भी मार्केट में अंडर वैल्यूड माना जा रहा है। मतलब जिस तरीके का रेवेन्यू ये कंपनी जनरेट करती है, जिस तरीके का बिजनेस ये कंपनी जनरेट करती है, अंडर वैल्यूड माना जा रहा है। ये कंपनी 2047 तक 1 ट्रिलियन का रेवेन्यू जनरेट की बात कर रही है फ्रेंड्स। 1 ट्रिलियन यानी 83 लाख करोड़ की बात कर रही है फ्रेंड्स। यानी करंट वैल्यूएशन जो है इनका, जो करंट रेवेन्यू ये जनरेट करते हैं लगभग 8 लाख टू 9 लाख करोड़ पर ईयर का इनका रेवेन्यू है, जिसको वो टारगेट कर रहे हैं 1 बिलियन तक, वन, वन ट्रिलियन तक, सॉरी। अगर 1 ट्रिलियन भी नहीं हुआ फ्रेंड्स और हाफ भी हुआ उसके, तो भी कंपनी जो है ऑलमोस्ट यहाँ पे 40 लाख करोड़ तक का रेवेन्यू जनरेट करी है। अगर कंपनी उतना रेवेन्यू जनरेट कर लेती है फ्रेंड्स, और जिस तरीके के डिसीजन है इनके, मुझे लगता है वो कर सकते हैं, अगर वो वैसा कर लेते तो आप सोच सकते हो इन लेवल्स पे 8 लाख करोड़ के रेवेन्यू पे कंपनी 27 रुपीस तक डिविडेंड दे रही है पर शेयर का। अगर कंपनी 40 यहाँ पे लाख करोड़ की हम बात करेंगे, उतना रेवेन्यू अगर जनरेट करती है तो आप सोच सकते हो कितना डिविडेंड मिलेगा और उस समय पे शेयर के प्राइसेस भी क्या होगी। और बाई चांस अगर कंपनी ने जो कमिटमेंट दी है और कंपनी का मैनेजमेंट जो बोल रहा है, अगर कंपनी 1 ट्रिलियन का रेवेन्यू जनरेट करती है तो आप खुद जो है मार्केट में एनालिसिस करते हो, खुद का रिसर्च करते हो, आप इमेजिन कर सकते हो ये स्टॉक कितना बड़ा मल्टीबैगर बनने के कैपेबल हो सकता है। बट वो सारी चीज़ें होना बहुत इंपॉर्टेंट है और वो आपको जो है मेरे प्रीवियस वीडियो जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है वो किस तरीके से कंपनी करने वाली है वो एक बार देख लीजिए, ज़रूर देखना वो वीडियो को इस वीडियो के बाद। अब बात करते हैं रिसेंट इंपॉर्टेंट अपडेट्स की जो आईओसी से रिलेटेड है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको बिल्कुल मिस नहीं करना है फ्रेंड्स आपको। देखिए एज ऑफ अगस्त 17 यानी आज की डेट तक कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है, वो कुछ निचली तरीके है, नीचे जो दिए है वो है। तो देखिए net profit, IOC posted a net profit of 3528.49 crore in last quarter. तो यहाँ पे लास्ट क्वार्टर में जो इनका प्रॉफिट था वो इतना अच्छा नहीं था। और ये क्यों नहीं था फ्रेंड्स, इसके पीछे भी आपको रीजन समझने पड़ेंगे। जो रेड सी में टेंशन चल रहा था उसकी वजह से जो है काफ़ी लॉन्गर रूट से रशिया से ऑयल इंपोर्ट करना पड़ रहा था इंडिया को, और उसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे डिलीवरी चार्जेस यानी जो ट्रांसपोर्टेशन है उसका कॉस्ट बढ़ जा रहा था। और बाकी भी बहुत सारी कंपनी ने डिसीजंस ली है बिजनेस एक्सपेंशन के लिए, तो उन्हीं सारी चीज़ों को कंसिडर करते हुए एक्सपेक्ट किया जा रहा था नेट प्रॉफिट यहाँ पे थोड़ा बहुत जो है एवरेज आएगा, बट फिर भी 48.49 करोड़ पॉजिटिव है। आप लोगों को बताने देना चाहता हूँ फ्रेंड्स, जिनको नहीं पता है, आईओसी इंडिया का लार्जेस्ट जो है ऑयल प्रोड्यूसर कंपनी है, लार्जेस्ट, रिलायंस से भी बड़ा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे फ्रेंड्स तो कंपेरेटिवली रिलायंस के यहाँ पे इतना ज़्यादा कुछ इनका प्राइस नहीं है। अब देखते हैं प्रमोटर और पब्लिक होल्डिंग जो है, यहाँ पे देखिए आईओसी के प्रमोटर की होल्डिंग है 51.50%, कंसिस्टेंट है काफ़ी लंबे क्वार्टर से। आईओसी का जो पब्लिक होल्डिंग है वो है 30.56। एक समय पे ये होल्डिंग 50 के आसपास था, सॉरी 48 या 45 के आसपास था, जो रिड्यूस हुआ है। मतलब प्रॉफिट बुकिंग जो है पब्लिक होल्डिंग कंटिन्यूसली कर रही है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में वो सोच नहीं पा रहे हैं। लॉन्ग टर्म में अगर आप सोचोगे तो बहुत बड़ा मल्टीबैगर हो सकता है, ऐसा मुझे पर्सनली लगता है। अब म्यूचुअल फंड्स की बात करते हैं। म्यूचुअल फंड्स कंटिन्यूसली उनकी होल्डिंग बढ़ा रहा है। अभी 2.38% का होल्डिंग म्यूचुअल फंड्स के पास है। आईओसी में डीआईएस की होल्डिंग 7.77% है और एफआईएस की होल्डिंग 7.79% है। थोड़े बहुत स्टेक इन्होंने जो है ऑफलोड करे हैं। फ्रेंड्स, मुझे आईओसी पिछले कुछ समय से कंटिन्यूसली रेंज बाउंड चलता हुआ दिख रहा है। अगर आप देखोगे पिछले वन मंथ में तो ये शेयर 180 से लेके 160 के बीच में कंटिन्यूसली ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है। यानी फ्रेंड्स, मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट में इन दामों में जो है बहुत बल्क में माल उठाया जा रहा है लॉन्ग टर्म के लिए, ऐसा मुझे लग रहा है, और मे बी वो रीज़न हो सकता है। अब देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट जो मैंने अभी बताया फ्रेंड्स कि ये कम क्वार्टर रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड था because of Red Sea tension, but अब उसी तरीके से कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट देखिए, मैं भी ये काफ़ी अच्छे से आपको एनालिसिस करने में हेल्प करेगा। In 2024 India imported 232.31 million tons of Russian crude oil, which is about 1.70 billion barrels, making up cost, uh, making up almost 36% of country's total oil imports. Friends, Russia से सस्ते दामों में इंडिया ने जो है यहाँ पे 232.31 million tons of Russian crude oil import किया है। ये कंट्री का 36% एनर्जी डिमांड को जो है सप्लाई करता है। आप सोच सकते हो सस्ते दरों में अगर टोटल एनर्जी के 36% किसी कंट्री से आ रहा है तो कितना बेनिफिट यहाँ पे इंडियन ऑयल कंपनीज को होने वाला है। और उनमें सबसे बड़ा कंपनी कौन सा है? इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन यानी IOC. This was a 33% increase from the previous year. अब 2024 में कंपेरेटिवली 2023 के जहाँ पे कंपनी ने एट रुपीज़ तक के डिविडेंड दिए थे, वहाँ पे से कंपैरेटिवली 33% और ज़्यादा इंक्रीज किया है इनका प्रीवियस ईयर का ओवरऑल अगर हम सारी कंपनीज की बात करेंगे तो। बट इसका बेनिफिट आईओसी को भी होगा। तो यहाँ पे यही सारी डिटेल्स फ्रेंड्स ईयरली फॉर्मेट में बताई गई है। अब दूसरा इंपॉर्टेंट अपडेट और मज़ेदार है, देखिए, India's imports USD 2.8 billion worth of crude oil from Russia in July 2024। Friends, लास्ट मंथ में सिर्फ 2.8 बिलियन वर्थ का, यूएसडी बोल रहा हूँ मैं यहाँ पे, 2.8 बिलियन वर्थ का crude oil from Russia July month में इंपोर्ट किया गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो ये अपडेट्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन कर रहे हैं कि जो एनर्जी सेगमेंट की कंपनीज है इंडिया में वो काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर सकती है और IOC being large oil producer India का, इसको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाले हैं उसके चलते। और अगर ऐसा सब कुछ होता है तो मैंने जैसे बोला है कि 4 से 5 साल नहीं, अगर 27 रुपीज़ का डिविडेंड कंपनी 3 साल भी देती है तो आपका जो 60 या 70 रुपीज़ पर शेयर का इन्वेस्टमेंट है इसका, इस स्टॉक में, वो 3 से 4 सालों के भीतर भीतर ही आपको डिविडेंड के रूप में मिल जाएगा। तो है ना फ्रेंड्स, ये शेयर काफ़ी स्ट्रांग। आपको क्या लगता है ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thank you for watching this video और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे इंपॉर्टेंट शेयर्स आपको कम दामों में जब होते हैं तब हमारे चैनल के थ्रू देखने को मिल सकते हैं। Thank you for watching this video.